Allen का क्या एडमिशन प्रोसेस होता है, Allen में कितने बैचेज होते हैं, Allen में कितने फेजेज होते हैं, Allen का टेस्ट सिस्टम क्या होता है, मॉड्यूल्स का क्या सिस्टम होता है, Fee structure क्या होता है, किस बच्चे को किस बैच में एडमिशन लेना चाहिए। So hey guys welcome back to my channel. So guys आज का वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, मेक श्योर वीडियो एंड तक देखिएगा। सो गाइज आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक के ऊपर। तो आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे, अगर आप लोग Allen में एडमिशन लेना चाहते हो तो Allen से रिगार्डिंग जो भी दिक्कत होता है, Allen का क्या एडमिशन प्रोसेस होता है, Allen में कितने बैचेज होते हैं, Allen में कितने फेजेज होते हैं, Allen का टेस्ट सिस्टम क्या होता है, मॉड्यूल्स का क्या सिस्टम होता है, Fee structure क्या होता है, किस बच्चे को किस बैच में एडमिशन लेना चाहिए, जब आप एडमिशन लेते हो तो उस वक्त आपको क्या क्या चीज़ करना होता है, कैसे आप एडमिशन लेते हो, ऑफलाइन और ऑनलाइन क्या होता है, मतलब कि Allen से रिगार्डिंग जितने भी प्रॉब्लम्स होते हैं सब कुछ आज इसी वीडियो में हम पूरा डिटेल में बात करेंगे, ठीक है। ए टू जेड चीज़ अगर आप Allen में एडमिशन लेना चाहते हो या फ्यूचर में कभी भी Allen में पढ़ना चाहते हो तो Allen के जितने भी बैचेज होते हैं सबके बारे में इस वीडियो में हम बात करेंगे। इस वीडियो को देखने के बाद Allen में अगर आपको एडमिशन लेना है तो कोई भी दिमाग में आपके डाउट नहीं बचने वाला है। तो अगर आप भी Allen में एडमिशन लेना चाहते हो कभी भी तो इस वीडियो पे एंड तक बने रहना। तो चलिए आज की इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो गाइस सबसे पहले मैं आपको ये बताना चाहता हूँ, अगर आपको Allen में एडमिशन लेना होता है, ठीक है, अगर आप Allen में एडमिशन लेना चाहते हो तो सबसे पहले आप घर से अपना डिसाइड करके आना। भाई सबसे पहले आपके दिमाग में जो कोचिंग इंस्टीट्यूट होता है वो पहले से डिसाइड होना चाहिए, ठीक है। तो हम मान के चलते कि आपको Allen में एडमिशन लेना है, आपने घर से ही डिसाइड कर रखा है। तो Allen में क्लास सिक्स्थ से ही बच्चे आने लगते हैं, लेकिन अभी हम बात करेंगे क्लास टेंथ से लेके, ठीक है, क्लास टेंथ, इलेवेंथ, ट्वेल्थ और ड्रॉपर का, क्योंकि बाकी जो पहले के होते हैं वो स्कूल वाले बच्चे होते हैं, तो बहुत कम ही लोग होते हैं जो कि क्लास सिक्स के बाद यहाँ पे आ जाते हैं, लेकिन ज़्यादातर जो नाइन्टी परसेंट स्टूडेंट होते हैं वो टेंथ के बाद आते हैं या टेंथ से आते हैं, ठीक है। तो देखिए जब आप क्लास टेंथ पास हो जाते हैं, ठीक है, मानकर चलते कि आप लोग क्लास टेंथ पास हो चुके हैं, उसके बाद आप लोग क्लास इलेवेंथ के लिए यहाँ कोटा में आते हो नीट या जेई का तैयारी करने के लिए। एग्जाम्पल के लिए अगर आप नीट का तैयारी करने के लिए आते हो, ठीक है, तो क्लास इलेवेंथ, क्लास इलेवेंथ को कोटा Allen में नर्चर बैच कहा जाता है, क्लास ट्वेल्थ को Allen में इंथ्यूज या इंथ्यूसिस्ट बैच कहा जाता है। उसके बाद जो ड्रॉपर स्टूडेंट होते हैं, ड्रॉपर्स के लिए भी बहुत सारे बैचेज होते हैं, जैसे कि सबसे पहले आता है लीडर बैच, उसके बाद आता है अचीवर, ठीक है, और उसके बाद बहुत सारे भी बैचेज होते हैं, alpha achiever, achiever sparks, achiever plus, ठीक है। तो सबके बारे में पूरा डिटेल में बात करेंगे। तो सबसे पहले हम बात करते हैं क्लास इलेवेंथ नर्चर बैच के बारे में। तो देखो नर्चर बैच वो होता है जिसमें क्लास इलेवेंथ आपको पढ़ाया जाता है, वन ईयर का कोर्स होता है, इसमें आपको पूरा क्लास इलेवेंथ पढ़ाया जाता है। अब आपके दिमाग में ये डाउट आएगा कि भाई अगर हम क्लास इलेवेंथ में Allen में जाके नर्चर बैच में एडमिशन ले लेते हैं तो Allen एक इंस्टीट्यूट है, तो यहाँ से आप अपना बोर्ड एग्जाम क्लियर नहीं कर पाओगे क्लास इलेवेंथ या ट्वेल्थ का, ठीक है। ट्वेल्थ का जो बोर्ड एग्जाम होता है उसको तो आपको क्लियर करना होगा, वरना ये सब पढ़ाई का कोई फ़ायदा नहीं होगा, ठीक है, क्योंकि बोर्ड पहले इंपॉर्टेंट है, उसके बाद जो भी आप कॉम्पिटिटिव एग्जाम नीट या जेई का तैयारी करते हो वो इंपॉर्टेंट है, तो पहले तो बोर्ड ही देखा जाता है, ठीक है।
तो यहाँ पे आप क्या करोगे, Allen के साथ साथ आप सोचोगे कि कैसे हम स्कूलिंग करेंगे, पॉसिबल नहीं है, ठीक है। तो अगर आप क्लास इलेवेंथ में किस कोई भी इंस्टीट्यूट ज्वाइन करते हो, अभी हम एग्जाम्पल के लिए Allen को ले लेते हैं, अगर Allen ज्वाइन करते हो तो यहाँ पे आपको नॉन अटेंडिंग क्लास ज्वाइन करना पड़ेगा, ठीक है, जो नॉन स्कूलिंग होता है, जिसमें आपको पढ़ने नहीं जाना होता है, सिर्फ आपको आपका प्रैक्टिकल एग्जाम देने जाना होता है और साथ ही साथ आपको अपना एग्ज़ाम देने जाना होता है, ठीक है, बस प्रैक्टिकल एग्ज़ाम देने जाना है और एग्ज़ाम देने आना है। अब ये नॉन अटेंडिंग स्कूल क्या होता है और कहाँ मिलेगा? नॉन अटेंडिंग स्कूल आपको कोटा में भी मिल जाएगा। जब आप Allen में एडमिशन लोगे तो वो लोग भी आपको गाइड कर देंगे, स्कूल का नाम बता देंगे कि भैया आप इस स्कूल में जाके और नॉन अटेंडिंग एडमिशन ले सकते हो। या फिर आप जिस भी स्टेट से बिलोंग करते हो, बिहार, झारखंड, यूपी, कहीं से भी बिलोंग करते हो, आप अपने गांव शहर में भी नॉन अटेंडिंग स्कूल में एडमिशन ले सकते हो। तो अगर क्लास इलेवेंथ ट्वेल्थ आपको कोटा के Allen में पढ़ना है तो आपको नॉन अटेंडिंग स्कूल ही ज्वाइन करना पड़ेगा अपना बोर्ड एग्जाम क्लियर करने के लिए। तो ये हो गया क्लास इलेवेंथ का बात। अब हम बात करते हैं क्लास ट्वेल्थ का, ठीक है। तो क्लास ट्वेल्थ इंथ्यूसिस्ट बैच होता है, ये भी वन ईयर का कोर्स होता है, इसमें आपको पूरा क्लास ट्वेल्थ पढ़ाया जाता है, ठीक है। और ट्वेल्थ जो क्लास आपको पढ़ाया जाएगा उसमें आपका बोर्ड भी कवर हो जाएगा, तो इसके लिए टेंशन नहीं लेना कि आप अपना बोर्ड एग्जाम को कैसे क्लियर करोगे, इसमें आपका बोर्ड भी कवर हो जाएगा। तो नर्चर और इंथ्यूज क्लास इलेवेंथ और ट्वेल्थ अगर आप Allen से पढ़ लेते हो तो आपका बोर्ड का भी काम यहीं पे हो जाएगा, बोर्ड के लिए आपको कहीं और से नहीं पढ़ना होगा। बस नॉन अटेंडिंग स्कूल में आपको एडमिशन इसलिए लेना होगा ताकि आप अपना बोर्ड का एग्जाम दे सके, ठीक है। तो ये हो गया क्लास इलेवेंथ और क्लास ट्वेल्थ का बात कंप्लीट। अभी आगे वीडियो में हम फीस के बारे में भी बात करेंगे, टेस्ट वगैरह सब कुछ बात करेंगे, Fee structure के बारे में भी बात करेंगे। पहले हम बैचेस के बारे में जान लेते हैं। तो नर्चर इंथ्यूज के ऊपर हमने बात कर लिया, अब हम बात करते हैं ड्रॉपर्स के लिए, ठीक है। ये तो हो गया जो भी क्लास टेंथ पास आउट होके आए, क्लास इलेवन ट्वेल्थ नर्चर इंथ्यूज में एडमिशन ले लिए, दो साल का कोर्स अपना कर लिए, इलेवन ट्वेल्थ कंप्लीट। लेकिन अगर ट्वेल्थ में जब आप अपीयरिंग में नीट एग्जाम देते हो, अगर आपका सिलेक्शन नहीं होता तो एज अ ड्रॉपर Allen में बहुत सारे कोर्सेज होते हैं। जो सबसे पहला कोर्स होता है वो होता है लीडर बैच, जो कि ड्रॉपर के लिए होता है, जो ट्वेल्थ क्लास पास होते हैं। तो देखो लीडर बैच किन बच्चों के लिए होता है? लीडर बैच उन बच्चों के लिए होता है जो लोग भी क्लास ट्वेल्थ पास आउट होते हैं, पहले कभी भी Allen में नहीं पढ़े होते हैं, या Allen में अगर आप पढ़े भी हो, ठीक है, अगर आपको ऐसा लगता है कि आपका बीच में पढ़ाई छूट गया या थोड़ा सा बेसिक क्लियर नहीं है या पढ़ाई में थोड़ा कमज़ोर हो, आपको बिल्कुल ही बेसिक से पढ़ना है, ठीक है, तो आप लीडर बैच में जा सकते हो। लीडर बैच इन्हीं बच्चों के लिए होता है, वहाँ बिल्कुल जीरो लेवल से बेसिक से स्टार्ट किया जाता है। अगर थोड़ा बहुत आप पढ़ाई नहीं भी किए हो इलेवन ट्वेल्थ में तो लीडर बैच में आप पढ़ाई कर पाओगे। तो लीडर बैच इन्हीं बच्चों के लिए होता है जो लोग भी फ्रेशर होते हैं, जो लोग भी ड्रॉपर होते हैं लेकिन उनका बेसिक क्लियर नहीं होता है या अच्छे से नहीं पढ़े होते क्लास इलेवन ट्वेल्थ, उनके लिए होता है लीडर बैच। उसके बाद आता है ड्रॉपर का दूसरा बैच, वो होता है अचीवर बैच।
तो अचीवर बैच उन लोगों के लिए होता है जो लोग नीट का एग्ज़ाम एक आध दो बार दे चुके होते हैं और उनका मतलब एक क्राइटेरिया ये मान सकते हैं, मैं अपने हिसाब से आपको समझाने के लिए बता रहा हूँ कि जो लोग मतलब ढाई सौ, तीन सौ, चार सौ के आसपास मार्क्स ला रहे हैं, मतलब अचीवर बैच में वो बच्चे जाते हैं जिनका थोड़ा बहुत बेसिक सही होता है, बेसिक क्लियर होता है, ठीक है। उन्हें थ्योरेटिकल पार्ट का कम ज़रूरी होता है, प्रैक्टिकल पार्ट का ज़्यादा ज़रूरी होता है, जैसे क्वेश्चन प्रैक्टिस वगैरह, मतलब कॉन्सेप्ट जो होता है वो सिक्सटी सेवेंटी परसेंट क्लियर होता है। तो अचीवर बैच में वो बच्चे जाते हैं जिनका बेसिक थोड़ा सही होता है और लीडर बैच में वो बच्चे जाते हैं जिनको पूरा बेसिक से पढ़ना होता है। तो यही मेजर डिफरेंस है लीडर और अचीवर का। उसके बाद के जो कोर्सेज आते हैं अचीवर प्लस, अचीवर स्पार्क्स और भी जो जो बैचेज आते हैं, ठीक है। तो ये सब के बारे में हम बात नहीं करेंगे क्योंकि ये सब जो बैच होता है इन लोग में वही जाते हैं जो लोग मतलब जिनका पाँच सौ, साढ़े पाँच सौ कुछ नंबर्स के कारण जिनका सिलेक्शन नहीं होता है, ये बैच में जाते हैं। बट इतना आप जान जाओ लीडर अचीवर क्या होता है यहीं तक, बाकी आप खुद समझ जाओगे जब यहाँ पे आओगे। अब हम बात कर लेते हैं बैचेस का कि बैच कब से स्टार्ट होता है। तो देखिए जैसे कि आपका क्लास टेंथ जब आप पास आउट होते हैं, ठीक है, जब भी आपका रिजल्ट आता है, जैसे कि अभी अप्रैल है, अभी रिजल्ट आ गया है, तो अभी से आपका बैच वन स्टार्ट होने लगेगा। तो अभी आप आके बैच वन में ही जो भी फेज़ वन होता है उसमें आप एडमिशन ले सकते हो। देखो फ़ायदा ये होता है अगर आप फेज़ वन में एडमिशन लोगे तो आपको ज़्यादा समय मिलेगा, हर चीज़ आराम आराम से पढ़ाया जाएगा। अगर दस चैप्टर है उसके लिए आपको दस महीने का समय मिलता है, तो पर मंथ आपको एक चैप्टर पढ़ाया जाएगा। अब दस चैप्टर है और आपको दस दिन का समय मिलता है तो पर डे एक चैप्टर पढ़ाया जाएगा। तो डिफरेंस यही हो जाता है कि स्टार्टिंग का बैच लोगे, स्टार्टिंग का फेज लोगे तो आपको समय ज़्यादा मिलता है। तो हमेशा कोशिश करें कि जितना जल्दी से जल्दी आप ज्वाइन कर सके कर लें। तो ये होता है फेज़ का सिस्टम। अब कितने फेज स्टार्ट होते हैं तो ये डिपेंड करता है स्टूडेंट्स पे। अगर स्टूडेंट आना बंद हो जाएगा चार फेज़ के बाद तो चार फेज़ पे स्टॉप हो जाएगा बैच। अगर दस फेज स्टार्ट होने के बाद भी अगर स्टूडेंट आते रहेंगे तो फेज़ इलेवन भी स्टार्ट होगा। तो ये होता है फेज़ का सिस्टम, ठीक है। अब हम बात कर लेते हैं गाइस कि आपको किस फेज में एडमिशन लेना चाहिए, ठीक है। तो हमेशा कोशिश करो कि जो पहला बैच स्टार्ट हो रहा है, पहला फेज, उसी में एडमिशन लो। अगर उसमें नहीं ले पाए तो दूसरे में लो, मतलब जितना जल्दी ले सकते हो उतना जल्दी आ, किसी भी फेज में एडमिशन ले लो, ठीक है। सब कुछ हमने बात कर लिया। अब हम बात करते हैं टेस्ट के बारे में, Fee structure के बारे में। तो देखो टेस्ट का क्या सिस्टम होता है कि हर 20-25 दिन पे आपका एक टेस्ट होता है, जो कि बहुत ज़रूरी होता है किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम को क्रैक करने के लिए, क्योंकि उसी के बेस्ड पैटर्न पे आपका यहाँ पे टेस्ट लिया जाता है, तो उस हिसाब से आपका टेस्ट होता है, ठीक है। डाउट काउंटर भी आपका डेली लगता है। अगर आपको डाउट काउंटर क्लास पे जाना है, कोई चीज़ समझ में नहीं आया या किसी टॉपिक में डाउट है, तो टीचर्स बैठे होते हैं डाउट काउंटर पे, आप उनसे जाके और फेस टू फेस इंटरेक्ट करके उनसे अपना डाउट को आप सॉल्व करवा सकते हो, ठीक है। ये होता है डाउट काउंटर का ऑप्शन। साथ ही साथ आपको Allen लाइब्रेरी भी प्रोवाइड करता है। अगर आप लाइब्रेरी में बैठ के पढ़ना चाहते हो तो वहाँ भी जाके पढ़ाई कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। अब हम बात कर लेते हैं Fee structure के बारे में।
तो देखो हर बैच का जो फ़ी होता है वो अलग अलग होता है और ये ऊपर नीचे होते रहता है। तो इस वीडियो में हम आपको फ़ी नहीं बताएंगे कि किस बैच का कितना फ़ी है, क्योंकि फ़ी वगैरह के बारे में और कोई भी फेज स्टार्ट होता है तो उसके बारे में मैंने सबका डिटेल वीडियो बना रखा है, आप जाके चेक कर सकते हैं या Allen के वेबसाइट पर भी चेक कर सकते हैं, ठीक है। बाकी फ़ी जो होता है वो सबका ऊपर नीचे होते रहता है, एक लाख तीस हज़ार से लेकर डेढ़ लाख तक आपका जो फ़ी है वो जाता है हर बैच का, नर्चर से अचीवर बैच तक का, ठीक है। उसके बाद गाइज अब हम बात कर लेते हैं हाँ एस आर जी बैच के बारे में कि एस आर जी बैच कि, किसे बोलते हैं। तो गाइज एस आर जी बैच का फुल फॉर्म होता है स्टार रैंकर्स ग्रुप। तो ये बैच क्या होता है, तो देखो जो भी एस आर जी बैच होते हैं आप इनको बोल सकते हैं कि ये लोग Allen के टॉपर्स स्टूडेंट होते हैं, जो लोग भी अच्छा एग्जाम में ये करते हैं, रिजल्ट देते हैं, जिनका प्रिपरेशन बहुत अच्छा होता है, जो कि बहुत ही अच्छा मार्क्स लाते हैं, उनको एक अलग बैच में डाल दिया जाता है जिसे एस आर जी बैच बोलते हैं। तो एस आर जी बैच में आपको बहुत सारे बेनिफिट्स मिलते हैं, जैसे कि टीचर्स के बेनिफिट्स मिलते हैं और बहुत सारे बेनिफिट्स मिलते हैं। एस आर जी बैच के बारे में भी मैंने डिटेल में वीडियो बना रखा है। लेकिन एस आर जी बैच लेना इतना आसान नहीं होता है। एस आर जी बैच में सिलेक्शन लेने के लिए आपको टेस्ट में लगभग साढ़े छः सौ, छः सौ सत्तर से ऊपर मार्क्स लाना होता है, मेंटेन करना होता है उस चीज़ को। जब आपके बहुत ही अच्छे अच्छे मार्क्स आते हैं उसके बाद आपको खुद अकेडमिक्स टीम के तरफ से आपको बताया जाता है कि आप एस आर जी बैच के लिए एलिजिबल हो, आपको सेलेक्ट किया जाता है। तो उसके अलग अलग बेनिफिट्स होते हैं। ये होता है एस आर जी बैच। मॉड्यूल्स का बात करें तो क्लास इलेवन ट्वेल्थ हो या ड्रॉपर हो, सबको मॉड्यूल मिलता है अपने अपने हिसाब से, जिसको जो ज़रूरत होता है। Allen मॉड्यूल्स और जो भी ड्रेस किट होता है सब कुछ आपको प्रोवाइड करवाता है। मॉड्यूल्स और जो भी ड्रेसेस मिलते हैं उसके कोई भी आपसे एक्स्ट्रा पैसे नहीं लिए जाते, सब कुछ आपके फ़ी में इंक्लूडेड होता है। अब हम बात कर लेते हैं थोड़ा सा हॉस्टल्स और पीजी के बारे में कि हॉस्टल कहाँ मिलेगा, पीजी मिल कहाँ मिलेगा जब आप नए नए आते हो। तो देखो यार, आप जहाँ भी रहते हो, हो सकता है कि वहाँ पे कोई भी इंस्टीट्यूट में आप पढ़ते हो उसके आसपास आपको हॉस्टल पीजी नहीं मिलता, बट कोटा में ऐसा नहीं है। अगर आप Allen में एडमिशन लेते हो, Allen के हर बिल्डिंग के सामने आपको हॉस्टल देखने के लिए मिल जाएगा, ठीक है, एकदम सामने। पीजी भी आपको देखने के लिए मिल जाएगा। तो अगर इंस्टीट्यूट के आप सामने हॉस्टल या पीजी लेते हो तो आप सभी को पता है कि वो थोड़ा सा एक्सपेंसिव पड़ेगा। तो अगर आप थोड़ा सा लो बजट में हॉस्टल या पीजी रूम लेना चाहते हो तो आप कोशिश करें कि अपने इंस्टीट्यूट से थोड़ा सा दूर जाके और वहाँ पे अपना हॉस्टल या पीजी ढूंढे। हॉस्टल में क्या होगा कि हॉस्टल थोड़ा सा एक्सपेंसिव पड़ता है और पीजी जो है वो थोड़ा सा उसका बजट लो होता है, ठीक है। तो हॉस्टल अगर लेते हो तो मिनिमम आप मान सकते हो नाइन टू टेन के से स्टार्ट होता है और पीजी जो है पच्चीस सौ से तीन हज़ार के आसपास से स्टार्ट हो जाता है, मेस भी पच्चीस सौ से स्टार्ट हो जाता है, ठीक है। तो हॉस्टल लेते हो तो थोड़ा सा आपका बजट हाई जाता है, पीजी लेते हो तो पीजी का थोड़ा सा बजट लो जाता है। हॉस्टल में ये है कि थोड़ा सिक्योरिटी ज़्यादा रहता है, पीजी में थोड़ा कम रहता है, ठीक है। तो आप अपने हिसाब से देख लेना, अगर आपको हॉस्टल पसंद है हॉस्टल ले सकते हो, पीजी पसंद है पीजी ले सकते हो। तो I hope कि जो भी Allen से रिगार्डिंग दिक्कत था या जो भी बातें थी सब कुछ इस वीडियो में हमने कवर कर लिया होगा। तो अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कमेंट से जरूर कीजिएगा और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, जिससे कि हमारी अपलोड्स की सारी नोटिफिकेशन आपको टाइम पे मिलती रहे। तो चलिए आज के लिए इतना ही, मिलते हैं किसी और दिन किसी और वीडियो के साथ।